बैहरमायों नमस्कार, जैमाता की, फ्रस्तुत वीडियों में चर्चा करने वाला हूं, कन्यस लगन और कन्या राश्य पर पढ़ने वाले वक्रिये शनी के बोछर के प्रभाव हो हूं। अगर आप कन्या लग्न या कन्या राशी के वेक्ति हैं तो मेरा निवेदन है इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा कुछ जानकारियां आपको मिलेंगी जो आपके लिए एक्ताम दायक हो सकती है अच्छी हो सकती है मेरवायों कन्या लग्न पर पंचम और छठे भाव का स्वामी हों करके शनी जो है मिश्रित खलकारत होता है लेकिन लगनेश का मित्र होने के कारण प्राया इसके जो रेजर्स होते हैं वो अच्छे ही होते हैं छठे भाव में कुम्ह राशी में अपनी मूल्त्रिकोन राशी में शनी का वक्री होना कन्या लग्न और कन्या राशी के जात्तों को क्या देने वाला है बैनों भायों वक्तरी ग्रह के बारे में इस पस्टता है कुछ कहा नहीं जा सकता है क्योंकि इसके परिणाम अनपेच्छित होते हैं अप्रत्याशित होते हैं शीघ्रता से मिलते हैं शनी वैसे तो सनाइश्चर है इसके रेजल्ट्स देर से मिलते हैं लेकिन क्या है कि जब शनी वक्तरी हो जाता है तो जल्दी रेजल्ट देख रहा है यहीं फर्क है मारगी और वक्तरी शनी के फ्रभाव अब जिनकी जन्म कुंडली में वक्तरी शनी है उनको विसेश परिवर्तन नहीं देखने को मिलेगा लेकिन जिनकी जन्म कुंडली में शनी मारगी है उनको विसेश परिवर्तन देखने को मिले छटे भाव में शनी का वक्तरी होना शत्रु आपके परास्त हो जाएं शत्रु निर्वल हो जाएं रोगों से मुक्ति मिलेगी अगर आप सारीरिक रोगों से परेशान हैं तो रोगों से मुक्ति मिलेगी सिखरता से किसीतलाए से रिलंगों से मुक्टी मिलेगी सिगरतास नि कि आकश्मिक लाब भी मिलेंगे आकश्Как धनारजन भी मिलेगा आकश्मिक पैस्त्रक संपत्ति से जुड़े हुए मामलों में भी आपको लाब मिलेगे मैंनों वाईयों छठे भाव में शनी का गोचर जिसकी एक दृष्टी पड़ेगी आपके द्वादस भाव पर इसका मतलब यह है कि द्वादस भाव से रिलेटेड जितनी की भी समस्षाएं हैं वह आपकी दूर हो आप का जो दामपत्य जीवन है वहां भी अच्छा रहेगा अगर आप सिच्छा प्रतियोगिता की तैयारी में कर तैयारी कर रहे विद्यारती हैं नौकरी की तलाश कर रहे विद्यारती हैं तो आपको इस छेत्र में भी सफलता मिलेगी बेशक आप जो है प्रतियोगी परिछाओं में सफल हो सकते हैं थोड़ा सा आलश्य से बचना पड़ेगा क्योंकि पंचम भाव में शनी के प्रभाव के वस थोड़ा सा आलश्य भी आएगा आज का काम कलपे टालने की फ्रवंति भी पैदा होगी थोड़ा सा यहां पर आपको सावधान रहने की जरूत है प्रेम संबंधों में विस्तार होगा या प्रेम संबंधों में सुख और सहूलियत से मिलेंगी सुखिधाय मिलेंगी फ्रेम संबंधों का वर्चस्व बढ़ेगा तो दनों भायों कि आपको कि एफर्ट्स करने चाहिए प्रेयत्म करने चाहिए प्रयास करने चाहिए तरक्टी के लिए निश्चित तौर पर आपके वो प्रयास सफल होगे किसी भी छेत्र को लेकर के कोई काम फेंडिंग पड़ा हुआ है उसके लिए अब लग जाईए तो जो अभी तक वो काम नहीं हो पाया था वो काम अब इस आवधी में हो जाए पुल मिलाकर के अगर कन्या लगन और कन्या राशी पर शनी के वकरत्तों के प्रभाव को देखा जाए तो मुझे लगता है कि लगभग लगभग 80% आपके अनुफून रहेगा यानि आपके लिए अच्छा रहेगा और थोड़ी बहुत समस्याएं 20% पे रहेंगी और वो सब्सक्री जब आप लापरवाही करो गें जब आप आलश्य करोगें इसलिए यह अवधी ऐसी है आपने प्रेतनु को मज़बूर कर दीजी पर फ्र्वार दीजे आपकी हर इच्छाएं पूरी होंगी इसी वक्रू शनी के प्रभाव से आप्सखी रहें शमय बहन absent के साथ मैं आप से विदा लेता हूँ प्रेम से बोलिए जैमार्ट